सो, इधर आप देख सकते हो कैसे इधर एक टेंट है, पुलिस का टेंट है, और कैसे यहाँ पे नाकाबंदी है, आगे भी नाकाबंदी है और इधर। So hello everyone, welcome back to my channel. In fact welcome back to my very first vlog. So ये मैं क्या कर रहा हूँ और क्या है ये सब मैं आपको मरीन ड्राइव पहुँच के बताऊँगा। अभी तो फ़िलहाल uh, मेरी मम्मी ने दाल मखनी बनाई है और रोटी है, ये खाने के बाद मैं आपको मिलता हूँ। तो अभी प्रॉब्लम आता है कि जाए कैसे, क्योंकि अभी तक मुंबई में एसेंशियल सर्विसेज के लिए ही सिर्फ ट्रेन चालू है। अभी मरीन ड्राइव चर्चगेट जाना है, कैसे जाए? तो अभी इसके लिए मैं बस स्टॉप पे खड़ा हूँ और अभी देखते हैं। अभी प्रॉब्लम क्या है पता है इस चीज़ का कि यहाँ पे ये जो बस की फ्रीक्वेंसी बहुत कम है, लाइक आधा एक घंटे में एक बस आती है जाने के लिए। सो अभी देखते हैं क्या होता है। एक तो मेरा ये भी फॉग अप हो रहा है इसकी वजह से। मैं आपको मिलता हूँ एक बार मैं बस में बैठा हूँ उसके बाद। तो मैं एक तरीके से मरीन ड्राइव आ चुका हूँ। ये जो सामने जो दिख रहा है वो पूरा मरीन ड्राइव का जो मेन फुटपाथ है वो है। बट the thing is आप यहाँ से वहाँ नहीं जा सकते। मेरे साथ क्या हुआ पता है, मैं मैं अपनी धुन में चल रहा था यहाँ पे, और वहाँ पे जो पुलिस थे वो लोग ने बोला कि वापस जाओ। तो मतलब आप चलो लॉकडाउन खुल चुका है पर अभी भी आप वो जो मेन फुटपाथ है वहाँ पे वॉकिंग नहीं कर सकते। अगर आपको आना है तो आप ये जो मेन उसके अपोजिट वाला फुटपाथ है आप वहाँ पे जा सकते हो। बट अभी भी आप अगर समझो वो साइड जाओगे तो वहाँ पे पुलिस खड़ी है, आगे भी नाकाबंदी है जो मैं आपको दिखाऊंगा, तो आप वो साइड नहीं जा पाओगे। सो, इधर आप देख सकते हो कैसे इधर एक टेंट है, पुलिस का टेंट है, और कैसे यहाँ पे नाकाबंदी है, आगे भी नाकाबंदी है और इधर भी है। सो, ये एक्चुअली नई चीज़ है क्या, इसको एक्चुअली लाइफस्टाइल व्लॉगिंग बोलते हैं। मतलब आप जो अपने डेली लाइफ में जो भी करते हो आप उसको रिकॉर्ड करो और अपलोड करो। It's like unfiltered version of whatever you do. अरे मेरे ये ना मास्क की वजह से इसको बहुत प्रॉब्लम होती है, चश्मा फॉग अप हो जाता है। So it's like unfiltered version. Social media पे मोस्टली फिल्टर्ड ही रहता है, यहाँ पे you upload everything और most of the thing what you do in your daily life. At first I really used to find this very annoying. वो बहुत क्रिंजी लगता था कि क्या अभी जो पूरा दिन में करते हो वो दिखाते हो, देखने वाला होता कौन है। बट then I understood कि हाँ यही एक्चुअली फ्यूचर है व्लॉगिंग का।
और एक तरीके से इसमें ना आपकी प्रैक्टिस भी हो जाती है, थोड़ा बहुत ऑकवर्डनेस निकल जाता है लोगों के सामने। So yeah, this is what I am trying to do, which I will do daily every day. So let's see क्या होता है। एंड क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा क्रिंजी लगता था, इसके लिए मैं खुद इससे दूर रहता था, बट अभी लगता है कि कोई भी वैसे मेरा व्लॉग देखता है नहीं, दस बारह लोग देखते हैं, so let's do it and थोड़ा बहुत प्रैक्टिस भी हो जाएगा, और अगर चल गया तो सोने पे सुहागा। इसके लिए I have started this new thing. And please किसी के पास कोई लाइफ हैक तो बताओ यार, ये मेरे चश्मे बहुत ज़्यादा फॉगअप हो जाते हैं। अभी जस्ट ठंडी ठंडी हवा चालू हुई है और बारिश भी चालू हो गई। आपको भले दिखाई ना दे, आपको शायद ये कैमरा में नहीं दिखेगा, बट बारिश फुल ऑन चालू है और सामने इतना ज़्यादा फॉग हो गया है कि आप वो स्काई लाइन को देख ही नहीं पा रहे हो। It's so beautiful here and I wish मैं वहाँ पे जाके आपको दिखा पाता। मैं ये वेदर एंजॉय करता हूँ और आप ये टाइम लैप्स एंजॉय करो। और प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताओ यार, इसका कोई लाइफ हैक हो तो। मेरे चश्मे बहुत ज़्यादा फॉग हो रहे हैं। I don't know, नहीं इसमें तो आपको क्लियरली दिख रहा ही होगा कि बारिश फुल ऑन चालू हो गई है। एंड जो अपना golden necklace है पूरा पूरा लाइट्स चालू हो गया है एंड बारिश फुल ऑन चालू है। अगर बारिश में जैसे ये लॉकडाउन ख़त्म हो और आप बारिश में अगर आ सको तो Marine Drive is a must, but low tide में आना।
सो गाइज, मैंने ये व्लॉग एक्चुअली मरीन ड्राइव पे एंड कर दिया था, बट मरीन ड्राइव से वापस आते समय मेरे साथ कुछ ऐसा हुआ जो मुझे लगा आपके साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी है। सो, ये मरीन ड्राइव पे आना जाना ये बहुत बार मैं कर चुका हूँ, ये बहुत फेमिलियर रूट है। सो I know मुझे बस से मैं आता जाता हूँ तो कितने पैसे लगते हैं। सो, आज मैं एग्जैक्ट पैसे लेके गया था एंड आते टाइम I know कि छः रुपये लगने वाले हैं, इधर फाइव और सिक्स। और मैं बस में चढ़ा हुआ, एक्चुअली मेरा नॉर्मल जो रोज़ का नंबर था बस का वो नहीं था, दूसरा था, बट I know ये वो लोकेशन पे जाता है, मेरे घर के आसपास आता है, बट मुझे ये नहीं पता था कि वो घूम के जाता है और उसका भाड़ा छः रुपया नहीं बट थर्टीन रुपीज़ होता है। और मेरे मैंने जब कंडक्टर को पैसे दिए एंड he was like कि ऐसा थोड़ी ना होता है, ये इतना छः रुपये का नहीं बारह रुपये तेरह रुपये लगेगा इसका। एंड I was like मेरे पास पैसे नहीं, मेरे को लगा इतना ही होगा, and I was ready to get out of the bus. But जैसे ही मेरा और कंडक्टर का कन्वर्सेशन सुना, मेरे बाजू में जो बैठा था और मेरे आगे जो बैठा था दोनों ने एक साथ पे करने के लिए अग्री हो गए कि नो प्रॉब्लम, हम पे कर देंगे, टेंशन नहीं। इसमें क्या हुआ पता है, एक्चुअली मैंने उनसे हेल्प भी नहीं मांगी थी और उन्होंने सामने से मुझे हेल्प की। और इसमें क्या हुआ पता है कि मैंने उनसे सामने से हेल्प भी नहीं मांगा था, उन्होंने खुद किया। उन्होंने जस्ट एक कन्वर्सेशन सुना और कुछ भी सोचे समझे बिना उन्होंने बोल दिया no problem, I will pay for you, don't worry at all. Like just selflessly उन्होंने मुझे हेल्प किया। हम इतना सुनते हैं कि न्यूज़ में सब जगह कि और लगता है कि सब जगह जो रोड पे जितने भी लोग हैं वो जस्ट तुम्हें ठगने के लिए आए, तुम्हें मारने के लिए आए, बट ये कितना गलत है। आप अगर रोड पे जाओगे ninety five to ninety eight percent लोग आपकी एक्चुअली हेल्प करेंगे आपको कोई भी ना कोई भी वे में। It's not like दस रुपये बारह रुपये की बात है, it's like कोई भी वे में अगर वो हेल्प कर सकते तो वो हेल्प करेंगे। बट नेगेटिविटी इतना फैल रहा है कि उसके चक्कर में पॉजिटिविटी एकदम दब जा रहा है। So this was some positive thing which really happened with me, and इसका proof is like I have that ticket of thirteen rupees. I put the picture somewhere here. And ये पॉजिटिव थिंग था जो मेरे साथ हुआ and I wanted to share this with all of you. तो बस इतना ही था। uh, मैं मिलता हूँ आपको कल एक नए व्लॉग में, तब तक टेक केयर।